Delhi high court में हियरिंग चल रही थी, जिसमें plaintiff वर्चुअली प्रेजेंट थी और वो अपना माइक म्यूट करना भूल गई, जिसमें उन्होंने कुछ अब्यूजिव लैंग्वेज का यूज़ किया जो जज ने सुन लिया और वही उनको दिक्कतों का सामना अब करना पड़ेगा। बात ये थी कि plaintiff ऑस्ट्रेलिया में थी, वो वर्चुअली प्रेजेंट थी कोर्ट में, जहाँ पर वो अपना माइक ऑफ करना भूल गई और उन्होंने कुछ वर्ड्स यूज़ करे। जब जज ने Item No. 10 की जगह Item No. 11 उठाया तो उन्होंने अब्यूजिव वर्ड का यूज़ किया। ये केस चल रहा था जिसमें एडजर्नमेंट दी गई थी 16 अप्रैल की, 2024 में इसकी हियरिंग थी और यहीं पर वो plaintiff जो थी वो ये भूल गई कि उनका माइक ऑन था और उन्होंने कुछ वर्ड्स का यूज़ कर लिया जो कोर्ट में जजेस ने सुना, जज ने सुना। इसमें जज थी Justice NEENA BANSAL delhi high court में। तो उसके साथ ही उन्होंने सुओ मोटो एक्शन लिया इस पर contempt proceeding के लिए और एक show cause notice भेजी plaintiff को कि आपके खिलाफ क्यों ना contempt proceeding चलाई जाए contempt of court act 1971 के अंदर। और उन्हें डायरेक्ट किया कि 16 अप्रैल जो उनकी केस की हियरिंग थी नेक्स्ट, उसमें इन पर्सन प्रेजेंट रहने की, उनको प्रेजेंट वहाँ पे रहना पड़ेगा। और इसके साथ साथ अथॉरिटीज़ को ये डायरेक्ट किया कि जब वो इंडिया में आए उनका पासपोर्ट वीज़ा सीज़ कर लिया जाए और उन्हें इंडिया से बाहर न जाने दें। इसके साथ साथ उन्होंने plaintiff का जो काउंसिल प्रेजेंट थे उनको भी डायरेक्ट किया कि ये ऑर्डर plaintiff तक पहुंचाएं और हाई कमीशन जो ऑस्ट्रेलिया में है उन्हें ऑर्डर किया कि plaintiff तक ये ऑर्डर पहुंचाया जाए। एक virtual hearing के दौरान उन्होंने माइक उनका ऑन रहा, जिसमें उन्होंने कुछ ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया जो कोर्ट की गरिमा को कम नीचा करती हैं, जिसके लिए अब उन्हें काफ़ी हर्जाना चुकाना पड़ सकता है।